आज 25 अगस्त है। आज मैं आपको बहुत अच्छी खबर सुनाऊंगा और ये खबर मुझे सुन के अच्छा इसलिए लगा क्योंकि इसके पीछे एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। आप सोचेंगे हिस्ट्री कैसे है और कैसे उससे रिलेट करता है और कितनी खुशी की बात ये है कैसे आखिर में।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
shakuntala devi का भी रिकॉर्ड तोड़ के एक लड़का human calculator बनता है, हमारे साउथ से आता है, भारत के साउथ से आता है और मात्र 20 साल का है। इसका नाम मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, Neelakanta Bhanu Prakash. यहाँ पे मैं आपको पूरी न्यूज़ जो एएनआई की थी वो मैं सुना देता हूँ। Hyderabad 20-year-old Neelakanta Bhanu Prakash won India's first ever gold in mental calculation world championship at Mind Sports Olympiad held in London recently. He says, I hold 4 world records and 50 Limca records for being the fastest human calculator in the world. ये बहुत प्राउड की बात है। अब जो मैं बात कर रहा था हिस्ट्री की, और इसकी भी कुछ कहानी मैं आपको सुना दूं जो Republic पे छपी है। उसके अकॉर्डिंग इसका ये कहना है, एक बहुत पहले के हम लोग की कहावत होती है ना कि तुम कुछ हम लोग कुछ अजीब करते हैं तो लोग कहते हैं कि तुम सर के बल गिर गए थे क्या, सर पे चोट लग गई थी क्या बचपन में। इसके साथ वो हुआ। यहाँ लिखा हुआ है कि इसको सर में चोट लगी थी जिस वजह से लोग कहते थे कि ये शायद आगे चल के इसको बहुत दिक्कत करे, अपाहिज हो जाए, सर की वजह से कुछ दिक्कत हो जाए, तो आ, आप समझ सकते हैं आदमी पागल बन जाता है। उस चीज़ को टैकल करने के लिए, उस चीज़ से उभरने के लिए उसने maths प्रैक्टिस की, maths बहुत ज़्यादा लगाई maths, क्योंकि आप जब maths प्रैक्टिस करते हैं, maths की कैलकुलेशंस को, अलग अलग फार्मूलाज को ज़्यादा यूज़ करते हैं आम ज़िंदगी में या फिर किसी भी चीज़ को सॉल्व करने के लिए, तो आपका दिमाग और दिमाग के बहुत सारे हिस्से बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव हो जाते हैं और काम करने लग जाते हैं, हमेशा काम करते रहते हैं। तो वही चीज़ उसने की और मुझे लगता है उसके दिमाग की चोट उसके लिए एक वरदान साबित हुई और आज वर्ल्ड लेवल पे कोई india को इस तरीके से रिप्रेजेंट करता है। ये तो पर्सनल कहानी होगी। अब जो मैं हिस्ट्री की बात कर रहा था, किसी से बात छुपी नहीं है कि india ने maths की फील्ड में दुनिया को क्या क्या दिया है। इनफैक्ट साइंस से बहुत कुछ दिया है, इतनी एन नंबर ऑफ चीज़ें दी जिस वजह से आज दुनिया हमें देखती है कि हम भविष्य में विश्वगुरु बन सकते हैं, क्योंकि हमारे पास वो चीज़ें थी। मुझे अच्छा इस न्यूज़ को देख के इसलिए लगा कि shakuntala devi एक बहुत बड़ा माइलस्टोन करके गई थी। अब उसके बाद अब ये तो ऐसा लग रहा है कि हमारे देश की जो एक स्किल थी, एक जो टेक्नोलॉजी, एक माइंडसेट, एक खूबी जिसे कहते हैं, एक क्षमता जिसे कहते हैं, वो भी मरी नहीं, कहीं ना कहीं प्रैक्टिस हो रही है और कहीं ना कहीं से उभर के आ रही है। अगर एक मात्र 20 साल का लड़का कर सकता है तो आप ये सोचिए हमारे देश के जितने युवा हैं उनकी कितनी काबिलियत होगी अगर एक में इतनी है तो। बस ज़रूरी ये है कि आप एक स्पेसिफिक फील्ड को टारगेट बनाइए, उसमें पारंगत हो जाइए। तो जैसे इन्होंने maths को अपना फ्यूचर बनाया, करियर बनाया और चार World records बनाए, पचास लिम्का रिकॉर्ड्स बनाए, तो ये बहुत बहुत बड़ी बात है। उसी तरीके से हमें भी ज़रूरत यह है कि हम अपने अंदर की वो स्किल को पहचानें, हम अपने देश की उस सभ्यता की उस खूबियों में जाएं जिसके लिए हमारा देश जाना जाता था, और हम अपने ही लिटरेचर्स को पढ़ पढ़ के जिस जिस प्रैक्टिसेस से बड़े बड़े लोग महान बने, जिस प्रैक्टिसेस से रामानुजन और shakuntala devi और फिर ये ऐसे लोग जो वर्ल्ड लेवल पे जाने जाते हैं, तो हमें भी इनसे कुछ सीखना चाहिए और अपनी स्किल्स को निखारना चाहिए और देश का नाम रोशन करना चाहिए। तो मुझे बस दो तीन चीज़ों की खुशी इसलिए थी कि 2020 में कुछ अच्छी चीज़ों में ये बहुत बड़ा एक हाईलाइट था हमारी हिस्ट्री से जुड़ा हुआ कि हमारा maths जिस बात के लिए देश जाना जाता था, जिस बात के लिए भी देश जाना जाता था, वो भी मरी नहीं है। आ, ऐसे वर्ल्ड लेवल पे जब टैलेंटेड लोग निकलेंगे तो प्राउड तो फील होगा ही। आप भी बताइए कि आपको कैसा लगा। आ, अगर इनके यहाँ से कोई देख रहा है, साउथ के हैं शायद इनको मेरी भाषा समझ में ना आए, तब भी मैं तहे दिल से सबकी तरफ से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आपने देश का नाम रोशन किया और बहुत खुशी हो रही मुझे आज। बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। और अगर आपकी भी कोई कोई रैंडम व्यूअर, कोई अगर आपकी भी कोई स्किल है तो उस स्किल को स्पेसिफिकली टारगेट करके उसको पॉलिश करिए, उसको दिन रात प्रैक्टिस करिए और आप भी एक दिन दुनिया में भारत का नाम रोशन करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो share करो, दबा के शेयर करो।
Legacies, family, wait and see, look like a panda.